Welcome back students, Vishal Gupta आपका टीचर। कैसे हो आप सब गाइस? इस वीडियो में मैं आपको ca foundation का businesseconomics का जो हमारा सेकंड चैप्टर चल रहा है theory of demand and supply, उसका unit number 1 law of demand and elasticity of demand में टॉपिक आज जो डिस्कस करेंगे वो हम करेंगे movement along a demand curve and shift in demand curve. और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मैं आपको अगली वीडियो में कराऊंगा। तो हमारा ये जो टॉपिक रहेगा वो shift in demand curve तक करेगा। गाइज मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये सारा जो टॉपिक आप मेरे पास करोगे वो एक तरह की आपकी रिवीजन की तरह है, ठीक है, क्योंकि ये सारे कुछ आपने प्लस वन में किया हुआ है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हम इस टॉपिक को। सबसे पहले हम बात करेंगे movement along the demand curve. हालांकि ये टॉपिक छोटा है लेकिन इंटरेस्टिंग है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो movement along the demand curve में क्या आता है? अब movement along the demand curve indicate change in the quantity demanded because of the price changes, other factors remain constant. तो अदर फैक्टर्स आपको पता है डिमांड के कौन से होते हैं, change in income, change in taste and preference, ठीक है जी, सब्सिट्यूट के प्राइसेस को चेंज होना एटसेट्रा। तो ये सारे फैक्टर्स जो हमने पिछले, अ, वीडियो में पढ़े थे जो डिमांड को प्रभावित करते हैं, अफेक्ट करते हैं, उन factors other than own price के बाकी सारे फैक्टर्स कांस्टेंट रहेंगे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, movement along the demand curve. It causes extension, इससे एक्सटेंड या कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्ट होती है डिमांड। तो एक्सटेंशन कैसे होती है गाइस डिमांड? एक्सटेंशन के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि प्राइस के कम होने से, प्राइस के कम होने से क्वांटिटी आपकी बढ़ रही है, 10 से 20 हो गई, ठीक है जी। तो इसको क्या बोलेंगे, एक्सटेंशन। ये देखिए प्राइस आपका यहाँ कम हो रहा है और ये क्या हो रही है, डिमांड बढ़ रही है, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ रही है मतलब, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे हम, एक्सटेंशन ऑफ डिमांड, ठीक है गाइस। तो चलिए अब उसके बाद contraction of demand. So contraction of demand guys कैसे होती है? कंट्रैक्शन ऑफ डिमांड, ये देखिए प्राइस 5 रुपये है और फिर प्राइस बढ़ गया। प्राइस जब 5 रुपये था तो आपकी क्वांटिटी कितनी थी, 10, और इधर प्राइस अब बढ़ गया तो क्वांटिटी कम होगी, मतलब प्राइस के बढ़ने से क्वांटिटी डिमांडेड कम हो रही है। तो ये देखिए ना, प्राइस यहाँ शूट अप कर गया और डिमांड कम हो गई। दोनों डायग्राम्स गाइस आपको देखने में एक जैसी लग सकती हैं, लेकिन कंसंट्रेट करिए एरो पे। ये एरो किस तरफ जा रहा है, ये डिमांड को कंट्रैक्ट कर रहा है, और ये वाला एरो जो लेफ्ट से राइट की तरफ आ रहा है, एरो की तरफ, तरफ, तरफ ध्यान दीजिए, वो एक्सटेंशन ऑफ डिमांड कहलाएगा, राइट गाइस। ओके जी, चलिए तो अब हम आगे डिस्कस करते हैं shift in demand curve. तो guys shift in demand curve indicate that there is a change in the demand in each possible factor other than on price. उसके बाद and these factors are income, taste and preference, price and substitute goods etcetera. It causes increase और डिक्रीज इन द डिमांड। इससे क्या होता है, इंक्रीज या डिक्रीज इन डिमांड। और फिर वही बात आ गई other factors, change in income, taste and preference, price of substitute goods etcetera, ये सारी चीज़ों की वजह से। तो चलिए हम बात करते हैं अब इंक्रीज इन डिमांड का, इंक्रीज इन डिमांड क्या चीज़ है? तो इंक्रीज इन डिमांड की अगर बात करेंगे तो प्राइस कितना है गाइस, ये देखिए प्राइस कांस्टेंट रह रहा है, प्राइस 10 का 10 है और क्वांटिटी डिमांडेड आपकी प्राइस बराबर है, चेंज नहीं हुआ, और क्वांटिटी डिमांडेड आपकी जो है यहाँ बढ़ रही है, ठीक है। तो सेम प्राइस पे भी अगर आपकी डिमांड बढ़ रही है तो वो डिमांड शिफ्ट हो रही है, तो it is called increase in demand. 10 से क्वांटिटी 20 पे आ गई है, price will remain the same. Okay guys, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इंक्रीज इन डिमांड। और दूसरा क्या है, डिक्रीज इन डिमांड। तो गाइस डिक्रीज इन डिमांड में क्या आएगा, देखिए प्राइस चेंज नहीं हो रहा, price is same but the quantity demanded is decreasing, तो इसको हम क्या बोलेंगे, डिक्रीज इन डिमांड। 10 और ये 20, तो पहले ओरिजिनल 20 थी, फिर वो 10 पे शिफ्ट होगी, प्राइस 10 का 10 ही है, अदर फैक्टर मतलब हो सकता है उसकी इनकम कम हो गई हो, ठीक है जी, उसका टेस्ट या प्रेफरेंस उसकी चेंज हो गई हो, कम हो गई हो टेस्ट उसका, उसको अब नहीं वो पसंद आइटम पर्टिकुलर गुड, तो उसका उसने डिमांड कम कर दिया है। तो गाइज इसी के साथ ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे वीडियोस को देख के अपने कोर्स को कंप्लीट करते रहिए, ठीक है जी। और नेक्स्ट वीडियो में हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कराएंगे। हालांकि मैं चाहता तो था इसी वीडियो में इसको करवा देता, लेकिन उसको हमें अच्छी तरह समझना है। प्लस वन में या जो आपने करा था वो तो ज़्यादा सिर्फ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड करा था, लेकिन इसमें हमें ज़्यादा पॉइंट्स को कवर करना है, अलग अलग मेथड भी हैं, ठीक है, उनको भी देखना है, बाकी मेथड्स को भी अंडरस्टैंड करना है, जो कि आपके ca foundation का कोर्स है। तो इसलिए ये सारे का सारा टॉपिक मैं आपको अलग से नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा। तो गाइज इसी के साथ गुड लक।